जय श्री कृष्ण दोस्तों, Lifestyle with God में आपका स्वागत है। दोस्तों, यहाँ पर हम श्रीमद् भगवत गीता के दूसरे अध्याय का अध्ययन कर रहे हैं, जिसका नाम सांख्य योग है। आज हम 68वें और 69वें श्लोक का अध्ययन करेंगे। भगवान ने अयुक्त पुरुष की बुद्धि के विचलित होने का प्रकार बतलाया। अब भगवान पुनः स्थित प्रज्ञ अवस्था की प्राप्ति में सब प्रकार से इंद्रिय संयम की विशेष आवश्यकता सिद्ध करते हुए स्थित प्रज्ञ पुरुष की अवस्था का वर्णन करते हैं। तस्माद्यस्य महाबाहो निगृहीतानि सर्वशः इंद्रियाणि इंद्रियार्थेभ्यः तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठिता। दूसरे अध्याय के 68वें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि इसलिए हे महाबाहो, जिस पुरुष की इंद्रियां इंद्रियों के विषयों से सब प्रकार निग्रह की हुई हैं, उसी की बुद्धि स्थिर है। पूर्व श्लोक में यह बात कही गई है कि जिसके मन और इंद्रियां वश में नहीं है, उस विषयासक्त मनुष्य की इंद्रियां उसके मन को विषयों में आकर्षित करके बुद्धि को विचलित कर देती हैं, यानी कि स्थिर नहीं रहने देती। इसलिए मन और इंद्रियों को अवश्य अपने वश में करना चाहिए। यहाँ पर भगवान ने अर्जुन को महाबाहो कहकर संबोधित किया है। जिसकी भुजाएं लंबी, मजबूत और बलिष्ठ हों, उसे महाबाहु कहते हैं। यह संबोधन शूरवीरता का भी द्योतक है। यहाँ पर इस संबोधन का प्रयोग करके भगवान ने यह भाव दिखलाया है कि तुम बड़े शूरवीर हो, अतएव इंद्रियों और मन को वश में कर लेना तुम्हारे लिए कोई बड़ी बात नहीं है। अब समझते हैं कि इंद्रियों के विषयों से इंद्रियों को सब प्रकार से निग्रहित कर लेना क्या है। समस्त इंद्रियों के जितने भी विषय हैं, उन विषयों में बिना किसी रुकावट के प्रवृत्त हो जाना इंद्रियों का स्वभाव है, क्योंकि अनादिकाल से जीव इन इंद्रियों के द्वारा ही विषयों को भोगता आया है। इस कारण इंद्रियों की उनमें आसक्ति हो गई है। इंद्रियों की उस स्वाभाविक प्रवृत्ति को सर्वथा रोक देना, उनके स्वभाव को परिवर्तित कर देना, उनमें विषयासक्ति का अभाव कर देना और मन बुद्धि को विचलित करने की शक्ति न रहने देना, यही उनको उनके विषयों से सर्वथा निग्रहित कर लेना है।
इस प्रकार जिसकी इंद्रियां वश में की हुई होती हैं, वह पुरुष जब ध्यान काल में इंद्रियों की क्रियाओं का त्याग कर देता है, उस समय उसकी कोई भी इंद्रिय ना तो किसी भी विषय को ग्रहण कर सकती है और ना अपनी सूक्ष्म वृत्तियों के द्वारा मन में विक्षेप ही उत्पन्न कर सकती है। उस समय वे किसी भी विषय में उसके मन को आकर्षित नहीं कर सकती, बल्कि मन का ही अनुसरण करती हैं। स्थित प्रज्ञ पुरुष लोक संग्रह के लिए जिस इंद्रिय के द्वारा जितने समय तक जिस शास्त्र सम्मत विषय को ग्रहण करना उचित समझता है, वही इंद्रिय उतने ही समय तक उसी विषय को ग्रहण करती है। उसके विपरीत कोई भी इंद्रिय किसी भी विषय को ग्रहण नहीं कर सकती। इस प्रकार जो इंद्रियों पर पूर्ण आधिपत्य कर लेता है, उसकी स्वतंत्रता को सर्वथा नष्ट करके उनको अपने अनुकूल बना लेता है। यही इंद्रियों के विषयों से इंद्रियों को सब प्रकार से निग्रहित कर लेना है। भगवान ने कहा कि उसकी बुद्धि स्थिर है। इस कथन से भगवान ने यह भाव दिखलाया है कि जिसकी मन सहित समस्त इंद्रियां उपयुक्त प्रकार से वश में की हुई हैं, उसी की बुद्धि स्थिर है। जिसके मन और इंद्रियां वश में नहीं है, उसकी बुद्धि स्थिर नहीं रह सकती। इस प्रकार मन और इंद्रियों के संयम ना करने में हानि और संयम करने में लाभ दिखलाकर तथा स्थित प्रज्ञ अवस्था प्राप्त करने के लिए राग द्वेष के त्याग पूर्वक मन सहित इंद्रियों के संयम की विशेष आवश्यकता का प्रतिपादन करके स्थित प्रज्ञ पुरुष की अवस्था का वर्णन किया। अब साधारण विषयासक्त मनुष्यों में और मन इंद्रियों का संयम करके परमात्मा को प्राप्त हुए स्थिर बुद्धि संयमी महापुरुष में क्या अंतर है, इस बात को भगवान रात और दिन का उदाहरण देकर समझाते हुए उनकी स्वाभाविक स्थिति का वर्णन करते हैं। या निशा सर्वभूतानां तस्यां जागर्ति संयमी यस्यां जागर्ति भूतानि सा निशा पश्यतो मुनेः। दूसरे अध्याय के 69वें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि संपूर्ण प्राणियों के लिए जो रात्रि के समान है, उस नित्य ज्ञान स्वरूप परमानंद की प्राप्ति में स्थित प्रज्ञ योगी जागता है, और जिस नाशवान सांसारिक सुख की प्राप्ति में सब प्राणी जागते हैं, परमात्मा के तत्व को जानने वाले मुनि के लिए वह रात्रि के समान है।
अब समझते हैं कि यहाँ पर संपूर्ण प्राणियों की रात्रि के समान क्या है और उसमें स्थित प्रज्ञ योगी का जागना क्या है। अज्ञानी और ज्ञानियों के अनुभव में दिन और रात में अत्यंत विलक्षणता होती है। यह भाव दिखलाने के लिए रात्रि के रूप से साधारण अज्ञानी और मनुष्यों की और ज्ञानी की स्थिति का वर्णन किया गया है। इसलिए यहाँ रात्रि का अर्थ सूर्यास्त के बाद होने वाली रात्रि कदापि नहीं है, किंतु जैसे प्रकाश से पूर्ण दिन को उल्लू अपने नेत्र दोष से अंधकार में देखता है, वैसे ही अज्ञान के पर्दे से शक्ति के आवृत होने रहने के कारण अविवेकी मनुष्य स्वयं प्रकाश परमानंद परमात्मा को नहीं देख पाते। उस परमात्मा की प्राप्ति रूप सूर्य के प्रकाशित होने से जो परम शांति और नित्य आनंद का प्रत्यक्ष अनुभव होता है, वह वास्तव में दिन की भांति प्रकाशमान होते हुए भी परमानंद के गुण, प्रभाव, रहस्य और तत्व को न जानने वाले अज्ञानियों के लिए रात्रि है, यानी कि रात्रि के समान है, क्योंकि वे उस ओर से सर्वथा सोए हुए हैं, उनको उस परमानंद का कुछ भी पता नहीं है। यह परमानंद की प्राप्ति ही यहाँ संपूर्ण प्राणियों की रात्रि है और यही रात्रि परमानंद को प्राप्त संयमी पुरुष के लिए दिन के समान है। स्थित प्रज्ञ पुरुष का जो उस सच्चिदानंद घन परमात्मा के स्वरूप को प्रत्यक्ष करके निरंतर उसी में स्थित रहना है, यही उसका उस संपूर्ण प्राणियों की रात्रि में जागना है। अब समझते हैं कि संपूर्ण प्राणियों का जागना क्या है और जिसमें सब प्राणी जागते हैं वह परमात्मा के तत्व को जानने वाले मुनि के लिए रात्रि के समान कैसे है। यद्यपि इस लोक और परलोक में जितने भी भोग हैं वह सब नाशवान, क्षणिक, अनित्य और दुख रूप ही हैं, फिर भी अनादि सिद्ध अंधकार में अज्ञान के कारण विषयासक्त मनुष्य उनको नित्य और सुखरूप मानते हैं। उनकी दृष्टि में विषय भोग से बढ़कर और कोई सुख है ही नहीं। इस प्रकार भोगों में आसक्त होकर उन्हें प्राप्त करने की चेष्टा में लगे रहना और उनकी प्राप्ति में आनंद का अनुभव करते रहना, यही उन संपूर्ण प्राणियों का उनमें जागना है। यह इंद्रिय और विषयों के संयोग से तथा प्रमाद, आलस्य और निद्रा से उत्पन्न सुख रात्रि की भांति अज्ञान रूप अंधकार में होने के कारण वास्तव में रात्रि ही है।
फिर भी अज्ञानी प्राणी इसी को दिन समझकर इसमें वैसे ही जाग रहे हैं, जैसे कोई नींद में सोया हुआ मनुष्य स्वप्न के दृश्यों को देखता हुआ स्वप्न में समझता है कि मैं जाग रहा हूँ, किंतु परमात्म तत्व को जानने वाले ज्ञानी के अनुभव में जैसे स्वप्न से जगे हुए मनुष्य का स्वप्न के जगत से कुछ भी संबंध नहीं रहता, वैसे ही एक सच्चिदानंद घन परमात्मा से भिन्न किसी भी वस्तु की सत्ता नहीं रहती। वह ज्ञानी इस दृश्य जगत के स्थान में इसके अधिष्ठान रूप परमात्म तत्व को ही देखता है। अतएव उसके लिए समस्त सांसारिक भोग और विषयानंद रात्रि के समान है। राधे राधे।